देखिए, हो सकता है भाई इसके खिलाफ <laughs> किसी ने कोई र्यूमर फैलाया हो। र्यूमर का मतलब क्या होता है? देखिए, र्यूमर का मतलब होता है अफवाह। आज के टाइम में लोग बातों पर कम, अफवाहों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। क्लियर हो रही है बात? It means कि अगर कोई बोले अरे भैया आपके भाई को कुछ लड़के मार रहे हैं, तो बंदा अपने भाई को फ़ोन नहीं करेगा, बल्कि उस इंसान के बताए हुए पते पर पहुंच जाएगा। ठीक, इसे बोलते हैं भैया गुमराह करना, मिसलीड करना या फिर र्यूमर्स फैलाना। और आज के टाइम में र्यूमर्स पर ही लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं और र्यूमर्स पर ही विश्वास कर लेते हैं आंख बंद करके। अगर ये बोल रहा है तो सही होगा, लेकिन मेरे भाई थोड़ा बुद्धि लगाइए, खुद का दिमाग लगाइए। अगर कोई कुछ बोलता है तो पहले आपको समझना चाहिए कि आखिर सच्चाई कितनी है। ये नहीं कोई आकर के बोल दिया कि अरे आपके पापा का एक्सीडेंट हो गया, भाई साहब दौड़ पड़े, कहाँ हुआ है, अरे एक बार कॉल करके बात तो करो भाई, सही बोल रहा है कि नहीं, है ना। तो कभी कभी र्यूमर्स पर ध्यान नहीं देना चाहिए, कोई कितना भी खास क्यों ना हो, एक बार ज़रूर ध्यान से सुनना चाहिए और समझना चाहिए कि बात क्या होती है ना। तो र्यूमर्स का लाइफ में बहुत ज़्यादा अहम रोल बोल सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं र्यूमर्स फैलाने वाले ना। So hey guys, you most welcome to your own YouTube channel Nikhil classes. I am Nikhil Pandey. तो जैसा कि आपको पता है कि हम लोग टेंस पढ़ रहे हैं, टेंस में Present Tense हमने पूरा कंप्लीट करा दिया है और अब पास्ट टेंस हम लोग पढ़ रहे थे। तो पास्ट टेंस में भी सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं, बस एक लास्ट बचा हुआ है पास्ट का जो सब पार्ट होता है वो आपका Past Perfect Continuous Tense. जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको Present Perfect Continuous Tense पढ़ाया था, सेम वैसा ही Past Perfect Continuous Tense भी होता है। देखिए प्रॉब्लम क्या होती है या फिर इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या हो जाता है, तो प्रेजेंट का मतलब ये होता है कि लास्ट में है आ गया तो आप पहचान लोगे कि भैया ये तो प्रेजेंट है, और अगर लास्ट में था आ गया तो उसका मतलब क्या हो गया, पास्ट हो गया। क्लियर? तो Past Perfect Continuous Tense का मतलब क्या होता है, जैसा आप देख पा रहे हो पास्ट का मतलब पास्ट हो गया, परफेक्ट का मतलब हर वो चीज़ जो कि परफेक्ट हो, कंटिन्यूअस का मतलब है कंटिन्यूअसली वो काम चल रहा है, यानी कि कोई भी काम पास्ट में स्टार्ट होकर के कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, चल रहा है एक डेफिनेट टाइम तक, वो क्या कहलाता है, Past Perfect Continuous Tense कहलाता है। जी हाँ, इसे हम Past Perfect Continuous Tense कहते हैं। अब जैसा कि आपको पता है कि सबकी आइडेंटिटीज होती हैं, तो इसकी भी आइडेंटिटी है, जाहिर सी बात है होनी ही चाहिए। तो आइए हम देख लेते हैं इसकी आइडेंटिटी क्या होती है, फिर देखेंगे इसका हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, उसके बाद अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और डबल इंट्रोगेटिव बता करके वो खत्म कर दिया जाएगा। फिर हम फ्यूचर स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट Video Lectures के अंदर, ठीक। फिर हम फ्यूचर का डेफिनेशन भी जानेंगे, जैसा कि आपको पता है कि मैं डेफिनेशंस भी बताता हूँ, तो उसका भी डेफिनेशन हम एकदम आराम से जानेंगे। बट आइए देख लेते हैं कि हमारा Past Perfect Continuous Tense का आइडेंटिटी क्या होता है। तो देखिए, जिस वाक्य के क्रिया के अंत में, जिस वाक्य की क्रिया के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे एटसेट्रा। अब आप कहेंगे सर ये तो कंटिन्यूअस में भी आ रहा था। जी हाँ, परफेक्ट का मतलब हो गया कि टाइम दिया हो, परफेक्ट का मतलब क्या होगा, टाइम दिया हो, और रहा था, रही थी, रहे थे आ गया तो क्या होगा, Past Perfect Continuous Tense और समय। और आपको पता है समय के लिए हम सिंस या फॉर का यूज़ करते हैं, ठीक। अगर मैं आपको ब्रीफ में बता दूं सिंस या फॉर का यूज़ किसके लिए करते हैं, तो हम सिंस का यूज़ करते हैं डेफिनेट टाइम के लिए, फॉर डेफिनेट टाइम, यानी कि अगर डेफिनेट टाइम आपको दिया हुआ है तो उसके लिए हम सिंस का यूज़ करेंगे। और फॉर का यूज़ किसके लिए करते हैं, तो फॉर indefinite time, for indefinite time. अब आप कहोगे कि सर डेफिनेट टाइम और इनडेफिनेट टाइम का मतलब क्या होता है? तो देखिए डेफिनेट का मतलब हर वो चीज़ जो कि निश्चित हो, और इनडेफिनेट का मतलब हर वो चीज़ जो कि क्या हो, अनिश्चित है, यानी कि निश्चित ना हो। जैसे सिंस का यूज़ हम करेंगे मॉर्निंग, तो सुबह क्या है भाई, दिन भर में एक बार ही सुबह होगा, ठीक। उसके बाद फिर अगर हम बात करें मंडे, ठीक, तो वीक में कितने डेज होते हैं, सेवन डेज होते हैं, बट मंडे क्या पड़ेगा, एक ही दिन पड़ेगा। अगर मैं बात करूँ टू ओ क्लॉक की, टू ओ क्लॉक यानी कि घड़ी में दिन भर में एक ही बार टू ओ क्लॉक यानी कि दो बजेगा। तो ये तो आपका हो गया, इसके लिए हम सिंस का यूज़ करेंगे, यानी हर वो चीज़ जो कि परफेक्ट हो, ठीक। अगर हम बात करें जनवरी का, ठीक, तो उसके लिए भी सिंस का यूज़ करेंगे। बट अब इंडेफिनिट टाइम क्या होता है, अगर मैं बात करूँ टू आवर्स से, कितने घंटे से, दो घंटे से, यानी कि टू आवर्स से। फिर मैं बात करूँ कि वह भैया तीन दिन से घूम रहा है, क्या कर रहा है, from three days, sorry for three days. क्यों, यहाँ पर क्या है कि तीन दिन, अब सप्ताह में तो सात दिन होते हैं, तो सात दिन में किस तीन दिन से वो घूम रहा है हमें पता है क्या, नहीं। तो ये क्या हो गया आपका, ये आपका हो गया इंडेफिनिट, यानी कि फॉर का यूज़ करेंगे एटसेट्रा। अब अगर आपसे बोल दिया है कि वह ट्यूसडे से घूम रहा है, यानी कि वह मंगलवार से घूम रहा है, तो क्या कर रहा है, मंगलवार से घूम रहा है, क्लियर। तो मंगलवार क्या हो गया यहाँ पर फिक्स होगा कि भाई वो मंगलवार से ही घूम रहा है, लेकिन बोले तीन दिन से घूम रहा है, दो दिन से बीमार है, फिर वो चार दिन से लगातार नहा रहा है, ठीक। तो क्या होता है, वो चीज़ डेफिनेट नहीं होता है, क्लियर। तो सिंस का यूज़ और फॉर का यूज़ इसके लिए करते हैं। अब अगर हम बात कर लें हेल्पिंग वर्ब का, प्रेजेंट परफेक्ट का, sorry past perfect continuous tense के, अगर हम हेल्पिंग वर्ब की बात करें तो होता है हैड बिन। जी हाँ, यहाँ पर देखिए हम किसका यूज़ करते हैं, हम हैड बिन का यूज़ कर देते हैं, क्लियर हो रही बात। जबकि हम पास्ट कंटिन्यूअस में किसका यूज़ करते हैं, वॉज वर का यूज़ कर देते हैं। देखिए जहाँ पर भी कंटिन्यूअस आ गया वहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि मेन वर्ब, यानी कि जो हमारा मेन वर्ब होता है उसके साथ हम आईएनजी का यूज़ कर देंगे। और आपको पता है कंटिन्यूअस में मेन वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज़ होता है, फर्स्ट फॉर्म यूज़ होता है। हमेशा कंटिन्यूअस में मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का ही यूज़ किया जाएगा, और उसके साथ अगर हम आईएनजी लगा देंगे तो हमारा कंटिन्यूअस एकदम ईजिली क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक। तो इसका क्या होता है पहचान भी है कि जिस वाक्य क्रिया के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे, और फिर समय दिया हो, और समय के लिए किसका यूज़ करेंगे, सिंस या फॉर का यूज़ करेंगे। तो चलिए अब हम इरेज करके आपको अफर्मेटिव सेंटेंस करा देते हैं, और अफर्मेटिव सेंटेंस के जो सिंटेक्स होते हैं वही आपको समझ में आ जाएगा। देखिए सिंटेक्स जो होता है वही एक तरीके से फॉर्मूला कहलाता है, क्लियर। कितना भी बड़ा से बड़ा ट्रांसलेशन हो, अगर आपको सिंटेक्स पता है, सिंटेक्स याद है, तो एकदम ईजिली सॉल्व हो जाएगा, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है ना। तो उसके लिए आपको सिंटेक्स याद करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है। आप अगर जहाँ खुद से प्रैक्टिस किए पाँच दस क्वेश्चंस, सिंटेक्स आपको एकदम अच्छे से याद हो जाता है। बाकी तीन चार क्वेश्चंस तो मैं ही प्रैक्टिस करा देता हूँ, आप भी प्रैक्टिस किया करें। और जहाँ पर भी आपको डाउट हुआ अगर आप कंफर्म बता दिया करें कि सर मुझे यहाँ पर प्रॉब्लम है, जैसा कि आपको पता है सोशल मीडिया हैंडल्स ऑलवेज हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होता है, तो वहाँ से जाकर के आप चेक कर सकते हैं, क्लियर, और हमसे डायरेक्ट कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको इरेज करते हैं और आपको फटाक से अफर्मेटिव सेंटेंस खत्म करा देते हैं। सो आइए अब हम अफर्मेटिव सेंटेंस देख लेते हैं और इसका सिंटेक्स क्या होता है उसके बारे में देख लेते हैं। देखिए अफर्मेटिव का जो सिंटेक्स होता है वो क्या होता है, सब्जेक्ट। पहले हम किसको लेकर के आते हैं, सब्जेक्ट, क्लियर। फिर हैड और उसका बीन का यूज़ करेंगे, जैसा कि मैंने बताया हेल्पिंग वर्ब हैड बीन होता ही है Past Perfect Continuous का।
तो subject plus had plus been plus verb का फर्स्ट फॉर्म। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। मैंने आपको बताया था कि वर्ब दो टाइप्स के होते हैं, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब, ठीक। और मेन वर्ब के तीन सब पार्ट्स होते हैं, ठीक। तो verb first form, verb second form, verb third form. तो वर्ब का first form plus I N G plus object plus since या फॉर प्लस अदर वर्ड, ठीक। अब देखिए वह, अब यहाँ पर सब्जेक्ट क्या आ गया, वह। अब देखिए हम पहचान कैसे करेंगे कि किस टेंस का ट्रांसलेशन है। था आ गया तो आपका पास्ट, रहा आ गया तो कंटिन्यूअस, और दो दिन आ गया यानी परफेक्ट टाइम आ गया तो परफेक्ट। तो past perfect continuous tense, clear. यहाँ देखिए था आ गया तो पास्ट, रहा आ गया तो कंटिन्यूअस, और जनवरी आ गया तो परफेक्ट। अब यहाँ क्या तीन सप्ताह आ गया तो परफेक्ट, रहा आ गया तो कंटिन्यूअस, था आ गया तो पास्ट। उम्मीद करना आपको समझ में आ रहा होगा। वह मुझे दो दिन से गुमराह कर रहा था। देखिए गुमराह करने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो गुमराह करने को इंग्लिश में बोलते हैं mislead, M I S L E A D, है ना। और एक होता है astray, A S T R A Y. दो मीनिंग्स होते हैं, एस्ट्रे मीन्स भी गुमराह करना और मिसलीड मीन्स भी गुमराह करना। तो वह मुझे दो दिन से गुमराह कर रहा था, तो क्या हो जाएगा, ही हैड, क्योंकि सब्जेक्ट तो ही हैड तो हैड, बीन तो बीन, ही हैड बीन। अब वर्ब क्या है इसमें, गुमराह करना। वर्ब क्या है इसमें, गुमराह करना। देखिए आपको वर्ब पहचानने आना चाहिए, क्लियर बात। अगर आपको वर्ब आ गया पहचानने, आइडेंटिफाई करने, तो इजीली आप कोई भी ट्रांसलेशन एकदम आसानी से कर लोगे, और जाहिर सी बात है तो सबको पता ही होता है। तो ही हैड बीन, अब मिसलीड है तो क्या हो जाएगा, मिसलीड, और क्या लग जाएगा, I N G, verbs first form plus I N G. तो ही हैड बीन मिसलीडिंग। अब ऑब्जेक्ट क्या है, मुझे, यानी किसे कर रहा है भाई, मुझे कर रहा है ना, तो he had been misleading me. अब यहाँ देखिए क्या है, दो दिन, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि फॉर का यूज़ किसके लिए करेंगे, इनडिफिनिट टाइम के लिए, तो दो दिन कोई भी हो सकता है एक सप्ताह में, ठीक। तो यहाँ पर किसका यूज़ कर देंगे, फॉर टू डेज। तो he had been misleading me for two days, clear. Next देखें, वह जनवरी से यूपीएससी की तैयारी कर रहा था। यूपीएससी सबको पता होगा, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो वह जनवरी से यूपीएससी की तैयारी कर रहा था, तो क्या हो जाएगा, ही हैड बीन। अब तैयारी करना हो क्या बोलते हैं, प्रिपेयर करना, तो he had been preparing, he had been preparing, किसकी भैया तैयारी कर रहा था, यूपीएससी। तो he had been preparing for UPSC. अब यानी यूपीएससी के लिए, यहाँ पर फॉर का मतलब क्या होगा, के लिए होगा ना, तो he had been preparing for UPSC since, किसके लिए, सिंस जनवरी। तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग कि सर यहाँ हम लोग सिंस और फॉर दोनों का यूज़ करेंगे। यहाँ फॉर का मतलब है के लिए, यानी कि यूपीएससी के लिए तैयारी कर रहा है, ठीक। अगला, वह तीन सप्ताह से सुनसान रास्ते पर चल रहा था। वह तीन सप्ताह से सुनसान रास्ता, और जैसा कि आपको पता है, आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस देखी होंगे, तो सुनसान रास्ता को इंग्लिश में बोलते हैं डेसोलेट प्लेस। क्या बोलते हैं, डेसोलेट प्लेस बोलते हैं। तो वह तीन सप्ताह सुनसान रास्ते पर चल रहा था, तो ही हैड बीन, चलना का क्या होगा, वॉक, आई एन जी, तो he had been walking on desolate, desolate place. और कब से चल रहा, तीन सप्ताह, यानी कि एक महीने में चार सप्ताह होते हैं। क्लियर हुई बात। तो अब तीन सप्ताह कौन सा भैया पता नहीं है, तो he had been walking on desolate place, यहाँ पर सिंस क्या हो जाएगा कि फॉर का, जी हाँ फॉर का यूज करेंगे, फॉर थ्री वीक्स। क्लियर, उम्मीद कर रहे हैं आपको समझ में आया होगा। तो चलिए इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। उम्मीद कर रहे हैं कि आप समझ पा रहे होंगे इसको, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है टेंस, हम लोग इसको टफ बना देते हैं। क्लियर, मेन चीज़ है अगर आपको समझ में आ गया तो कोई भी चीज़ टफ नहीं है, दुनिया की कोई भी चीज़ टफ नहीं होती है, बल्कि किसी को टफ या ईजी हम ही बना देते हैं। क्लियर हुई बात। कोई भी इंसान अगर या तो अच्छा होता है या तो बुरा होता है, क्लियर, तो उसे अच्छा या बुरा हम ही बनाते हैं। क्लियर हो रही बात। तो टेंस भी जो है इजी या टफ नहीं होता यार, बहुत इजी होता है, डिपेंड आपके ऊपर करता है ना। जितने अच्छे से आप पढ़ाई करोगे उतना ईजी लगेगा, और जितना आप इसको टेढ़े मेढ़े जिगजैग तरीके से पढ़ोगे उतना ज़्यादा टफ लगेगा ना। मेरी कोशिश रहती है कि आपको ईजी वे में पढ़ाने का। तो चलिए अब इसको इरेज करते हैं और आपको नेगेटिव सेंटेंस भी करके बता। तो अब अगर हम नेगेटिव सेंटेंस की बात कर लें तो जैसा आपको पता है बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं करने होते, एक माइनर चेंज करना होता है सिंटेक्स के अंदर, जिसमें कि आपको हैड और बीन के बीच में नॉट का यूज़ कर देना होता है। क्लियर, अभी तक आप हैड बीन कर रहे थे, अब क्या कर देंगे, हैड प्लस बीन के बीच में नॉट आ जाएगा, है ना, बाकी सिंटेक्स सेम रहेगा। तो वह मुझे दो दिन से गुमराह नहीं कर रहा था, तो क्या हो जाएगा, ही हैड, अब नॉट है तो not been misleading, he had not been misleading me. अब कितने दिन से भैया, दो दिन से, तो for two days. Clear, for two days. उम्मीद कर रहे हैं आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट है, वह जनवरी से यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहा था, तो he had not been preparing, he had not been preparing for UPSC, clear, since January. Clear, यानी कि इसमें क्या आ जाएगा, सिर्फ नॉट का यूज हम कर देंगे। कहाँ पर कर देंगे, हैड और बीन के बीच में। नेक्स्ट है, वह तीन सप्ताह से सुनसान रास्ते पर नहीं चल रहा था, तो क्या हो जाएगा, he had not been walking, he had not been walking on desolate place, on desolate place. तीन सप्ताह तो फॉर थ्री वीक्स। उम्मीद कर रहे हैं कि ये भी आपको समझ में आया होगा। देखिए बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं करने हैं, क्या कर देना है, सिर्फ subject plus had plus been के बीच में नॉट का यूज कर देना है, बाकी वर्ब का first form plus I N G plus subject plus since या फॉर प्लस अदर वर्ड। अब देखिए क्या चेंज करना है। अगर हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस की बात करेंगे तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में एक माइनर चेंज होता है।
माइनर चेंज क्या होता है कि इसमें जो आपका हेल्पिंग वर्ब होता है वो सब्जेक्ट के पहले चला आता है, क्लियर। और आपका जो सेंटेंस होता है वो स्टार्ट क्या से होता है, ठीक, यानी सेंटेंस में स्टार्टिंग कौन करता है, क्या करता है। लेकिन जब क्वेश्चन मार्क आ जाता है तो फिर ये भाई साहब बोलते हैं क्या कि चलो भैया अभी तक तो मैं तुम्हारा हेल्प कर रहा था, लेकिन अब मैं क्या करूँगा, अब मैं लीड करूँगा, ठीक। तो सब्जेक्ट को ला देंगे बीच में और हेड कहाँ चले जाएंगे, आगे, बोलेंगे चलो ओपनिंग मैं करता हूँ, ठीक। आइए अब हेड से ओपनिंग करवाते हैं और देखते हैं बीन का यूज़ कहाँ पर होगा। तो चलिए इसको इरेज करते हैं और आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस। अब आइए गाइज, अब हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस की भी बात कर लेते हैं, देख लेते हैं इसके जो रूल हैं, इसका जो सिंटेक्स है, इसमें क्या चेंजेस होते हैं। बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं, जैसा मैंने बोला माइनर चेंज होता है, बट यही समझने वाली चीज़ होती है, है ना। अब देखिए क्या हो गया, इंट्रोगेटिव सेंटेंस का मतलब ही हो गया क्वेश्चन मार्क। अब देखिए जो हमारा हेल्पिंग वर्ब हैड था वो आ गया सब्जेक्ट के पहले। सब्जेक्ट से बोला भैया अब आप चलिए बीच में, मुझे आने दीजिए आगे, ठीक, अब मैं संभालता हूँ सबको, है ना। तो हेड आ गया सबसे पहले, सब्जेक्ट आ गया बीच में, अंडर ब्रैकेट नॉट का मतलब अगर नॉट दिया हो तब तो नॉट का यूज करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। लेकिन एक सब ध्यान देखिए दीजिएगा, सब्जेक्ट और हेड के तुरंत बाद बीन था अफर्मेटिव में, फिर हेड और बीन के बीच में नॉट आ गया नेगेटिव में। बट जब हम इंट्रोगेटिव की बात करेंगे तो अब हेड और बीन के बीच में ज़्यादा डिफरेंस आ गया, क्योंकि सब्जेक्ट और अगर नॉट भी गिवन हो तो ये बीच में आ जाते हैं, ठीक। तो हेड फिर subject plus not plus been plus verb first form plus I N G plus object plus since और for plus other word plus at last question mark, clear. चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं क्या आपका, क्या वह मुझे दो दिन से गुमराह नहीं कर रहा था, तो क्या हो जाएगा, हेड, बस सबके आगे हेड आ जाएगा। अब नहीं है तो had he not been misleading, had he not been misleading me for two days, clear. और एट लास्ट क्वेश्चन मार्क। क्या वह जनवरी से यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहा था, तो had he not been preparing for UPSC since January, clear, at last question mark. Next है, क्या वह तीन सप्ताह से सुनसान रास्ते पर नहीं चल रहा था, तो क्या हो जाएगा, had he not been walking on desolate place for three weeks. देखिए हो सकता है भाई इसके खिलाफ <laughs> किसी ने कोई र्यूमर फैलाया हो। र्यूमर का मतलब क्या होता है, देखिए र्यूमर का मतलब होता है अफवाह। आज के टाइम में लोग बातों पर कम, अफवाहों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। क्लियर हो रही है बात।
इट मीन्स कि अगर कोई बोले अरे भैया आपके भाई को कुछ लड़के मार रहे हैं, तो बंदा अपने भाई को फ़ोन नहीं करेगा बल्कि उस इंसान के बताए हुए पते पर पहुंच जाएगा। ठीक, इसे बोलते हैं भैया गुमराह करना, मिसलीड करना या फिर र्यूमर्स फैलाना। और आज के टाइम में र्यूमर्स पर ही लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं और र्यूमर्स पर ही विश्वास कर लेते हैं आंख बंद करके। अगर ये बोल रहा है तो सही होगा, लेकिन मेरे भाई थोड़ा बुद्धि लगाइए, खुद का दिमाग लगाइए। अगर कोई कुछ बोलता है तो पहले आपको समझना चाहिए कि आखिर सच्चाई कितनी है। ये नहीं कोई आकर के बोल दिया कि अरे आपके पापा का एक्सीडेंट हो गया, भाई साहब दौड़ पड़े, कहाँ हुआ है, अरे एक बार कॉल करके बात तो करो भाई, सही बोल रहा है कि नहीं, है ना। तो कभी-कभी र्यूमर्स पर ध्यान नहीं देना चाहिए, कोई कितना भी खास क्यों ना हो, एक बार ज़रूर ध्यान से सुनना चाहिए और समझना चाहिए कि बात क्या होती है ना। तो र्यूमर्स का लाइफ में बहुत ज़्यादा अहम रोल बोल सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं र्यूमर्स फैलाने वाले ना। ठीक, तो ये तो था इंट्रोगेटिव सेंटेंस, क्लियर, उम्मीद करना आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम बात करेंगे डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस, और डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बाद स्टार्ट करेंगे हम आपका फ्यूचर टेंस, बट इस Video Lecture के अंदर नहीं, नेक्स्ट Video Lecture के अंदर। तो चलिए इसको इरेज करके आपको डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में। तो र्यूमर्स की बातें खत्म, अब हम बात करते हैं डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस का। देखिए इसके सिंटेक्स में कुछ चेंजेस ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ एक चेंज करना है। वो क्या होता है आपका कि डब्ल्यू एच वर्ड पहले आ जाएगा। डब्ल्यू एच का मतलब क्या होता है? डब्ल्यू एच का मतलब होता है what, why, when, where, how, who, whom, how many, how much, however, whoever. It means कि जितने भी क्वेश्चन वर्ड्स डब्ल्यू एच से स्टार्ट होते हैं वही आपका कहलाता है डब्ल्यू एच वर्ड्स। क्लियर? बाकी का सिंटेक्स आप देख पा रहे होंगे तो had subject plus not under bracket plus been plus verb first form plus I N G plus object plus since और for plus object plus question mark, sorry other word plus question mark. तो ये क्या है आपका, ये आपका सिंटेक्स है, यानी कि यहाँ पर आगे बस डब्ल्यू एच वर्ड यूज हो गया है। वह मुझे दो दिन से गुमराह क्यों कर रहा था, तो क्यों का क्या हो जाएगा, वाई हैड ही बीन। अब देखिए नॉट तो है नहीं तो नॉट को नहीं लगाएंगे, तो why had he been misleading, why had he been misleading me for two days, और at last we will use question mark. वह जनवरी से यूपीएससी की तैयारी कैसे कर रहा था, तो how had he been preparing, how had he been preparing for UPSC, UPSC since January, question mark. वह तीन सप्ताह सुनसान रास्तों पर क्यों चल रहा था, तो क्या हो जाएगा, why had he been walking on desolate place for three weeks. देखिए बच्चों, अगर आप लोग के पास भी कोई डाउट्स हो, कोई क्वेश्चंस हो, तो आप फटाक से एकदम ईजिली कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। बाकी काफ़ी बच्चों का मुझे पर्सनली मैसेज भी आता है, इंस्टाग्राम पे काफ़ी बच्चे मैसेज करते हैं, तो अच्छा लगता है। आप लोग ऐसे अपने क्वेरीज फटाफट हमसे किया करें, जितने भी डाउट्स रहा करें आप हमसे एकदम बेझिझक विदाउट हेजिटेशन बताया करें, बोला करें, और हमसे जितना हो सके उतना आपका हेल्प हम करेंगे। ठीक, आपके रिगार्डिंग स्टडीज सब कुछ करेंगे। तो आपका प्रेजेंट के साथ साथ पास्ट टेंस भी आज खत्म कर दिया है मैंने। अब बचे आपका फ्यूचर टेंस, चार Video Lecture लगेंगे, चार दिन के अंदर आपका फ्यूचर टेंस भी खत्म। उसके बाद आपके जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं वो सब सॉल्व करवाए जाएंगे, बड़े बड़े ट्रांसलेशंस करवाए जाएंगे और सारी चीज़ें एकदम डिटेल में पढ़ाते हुए अच्छे से ख़त्म की जाएगी। तो एकदम निश्चिंत रहें आप आपकी पढ़ाई को लेकर के, पढ़ाई करते रहिए। निश्चिंत इसलिए रहें क्योंकि आपकी जितने भी चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड होंगी वो सारी चीज़ें मैं आपको कराने वाला हूँ और हमारी टीम आपको कराने वाली है। तो जल्दी ही आपके लिए नए नए वीडियोस के साथ हम फिर से मिलेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले Video Lecture के अंदर, तब तक के लिए all the best, thank you.